नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त सर्वन दिया आप देख रहे हैं स्टी स्पिस्ट डिस्ट पेलर आज के वीडियों बताऊंगा कि कांचली की कटिंग कैसे करते हैं इससे पहले मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो सब्सक्राइब कर लीजिए सबसे पहले हम कांचली की लंबाई है साड़ा 14 एंच और मौरी है 9 एंच और हम थेला कट करेंगे 14 एंच यह थेला मौरी के हिसाब से कटिंग होता है तो हम 14 एंच पे कट कर देंगे हम यह कट कर दिया है अब मैं ऐसे फॉल्ड करके जमा देना है और शाड़ा 14 एंच के निशान लगाना है और यहां से हम कट कर देंगे और यह थेला मौरी के एसाब से रहता है 14 एंच से स्टार्ट होता है 16, 17, 18 एंच तक रहता है कटिंग होता है और यहां से हमें यहां से पांच से पांच से तक रहता है यह थे खांच लिकी बाद भी कट हो गई है अब हम बनिया कट करेंगे यह पीछे यह कपड़ा बच्चा है इसमें हम बनिया की कटिंग करेंगे बनिया हम साड़ा चांच चर्केंगे यह भी मौरी के हिसाफ से गनिया रख रहता है 3.7 से हीटाट होता है और जैसे 5.7 नियुक्त करता है और यह लंबा ही 10 रखने है और हैसे भी इस्टे कट कर देना है और जो कपड़ा बचा है से हमें अग काटिंग करेंगे जो टुकी के निचे लगती है यह हमें 3.5 इंच के कट करने है तोड़ी और लंबई रखने है साहा तिंच ज्यादा भाग है वो कट कर देना है मैं साहा तिंच लंबई है कि यह अब हम जो कुर्ती का गटा कटिंग करते हैं उसमें जो गटा निकलता है उसका डबल फॉल्ड करना है गटे का और बीच से कट कर देना है और यह से भी कट कर देना है यह अधिया दो अधिये और एक बाड़ हो गई है इसे यहां से बीच से कट कर देना है यह भी साड़ा तीन इंच है जो हमें पहले बाड़ कट करी थी यह साथ में जाइंट होती है यह दो नों बाड़ होगी और दो अधियों गए अब हम टुकिये की कटिंग करेंगे यह जो मुड़ा निकला था आर मोरल हमने कुर्टी का कट किया था वहां से यह निकला है यह पांच इंच निकान लगाएंगे कट कर देंगे दूसे साइड में पांच के कट करेंगे हैं आर ऐसे कूल देनी है और ऐसे समत कर देना है यह तूछी कटिंग हो गयी है अब हम दूसरा भी के उपर रखेंगे कुट कर दा दना हमे करके हम विकी कटिंग कर देना है हमारा वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके दिरूर बता है यह कटिंग हो गई है यह देखिए यह और यह बाइड हो गई है यह यह से जाइंट होगी आप इसमें और यह तुक्रें यहां जाइंट होगा काचली का वीडियो देखना हो तो उपर आई बटन मिल जाएगा थेंक्स पर वचिंग